हलो फ्रेंड स्वागत है आग कामाई चनल पार आज हम आप के लिए लिखिया है बहुत ही जादा चटपटा सा कुरकुरा सा करार सा नास्ता जिसे हम बनाएंगे बिना बेसन बिना सूजी बिना मैदे के अगर आप बेसन और सूजी के नास्ते खाखा के बोर हो चुके तो एक अगर आपने मेरे चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को जरू सुस्क्राइब कर लेना साथ ही नौट्पी के से विल्कौण करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोट्पी के सा मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान डेस्वी का फाइदा तो यहां पर देखिए मैंने एक मीडियम साइज की प्याज लिए जिसको मैंने इस तरह से मुटा मुटा कट कर लिया है अगर आप याज नहीं खाते तो बिला प्याज के भी इसको बना सकते हैं तो फ्रेंट आगे गैस के तरफ एक हमने पैन लिया है इसमें डालेंगे हाफ तक आइल बस इतना आइल काफी है इसको हम अच्छे से गरम कर लेंगे तो यहां पर आइल जैसे गरम इंगा इसमें हम हाफ टीस्पून तक दालेंगे जीरा जीरे को हम 10-15 सेकंड चटका लेंगे काला हमें जीरे को नहीं करना है अब इसमें हम अपनी प्याज डाल देंगे और प्याज को हम हलका सा गोल्डन ब्राउन करेंगे काला नहीं करेंगे इस बात का आपको खास खया लगना है यहां पर देखिए एक मिनट के बाद हमारी जो प्याज है वो बिल्कुल लाइट सी गोल्डन ब्राउन हो गई है बस इतना ही पकाना है अब इसके बाद हमने ए तो यहां पर हम इसको 10-15 सेकंड भूल लेंगे का कश्चापन निकल जाए अगर आप नहीं खाते तो बिना इसको भी बना सकते हैं आप इसको मट डालना तो यहां पर देखिए सारी जीज़े विल्कुर अच्छे से भून गई है इसमें हम डालेंगे बच्छों के फेवरेट आलू जो हमने दो मीडियम साइज के आलू यह थी जिसको मैंने इस तरह से ग्रेट करके लिया है आप चाहे तो इसको मैस करके भी ले सकते हैं ग्रेट या मैस जो भी कीजिए आलू को ठंडा करके ही इस्तमाल करना गरम आलू नहीं इसमें जाएगा तो यहां पर देखिए दो मीडियम साइज के आलू थे अगर आपका बड़ा है तो आप सिर्फ एक आलू डालना और आलू डालके हम इसके अच्छे से बनाई के देंगे ताकि आलू की जितनी भी नमी है वो खतम हो जाए तो यह आपको जरूर करना है गैस और फ्लेम मीडियम करके आलू को अगर आके पास ना हो तो आप इस्वी याली भी डाल सकते हाफ टीस्पून तक नमक आपने टेस के अकॉर्डिंग डाला जितना नमक खाते उतना डाल सकते अब इसमें हम डालेंगे के लिए टर्मरी पॉडर जो हम सिर्फ हाफ टीस्पून डालेंगे जर्रमट डालना और इसमें हम डालेंगे चोथाई चमबच गरम मसाला जो मेरा होमेड है अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना आपके साथ सेयर करेंगे डियर आपने नास्ते को चटपटा बनाने के लिए एक बड़ा चमबच भर कर डालेंगे चाठ मसाला अगर आपके पास चाठ मसाला ना हो तो आप इसकी जगा पे नेवो का रस भी ले सकते हैं एक चमबच या फिर आप लोग ड्राय आमचुर पॉड़र यानि खटाई भी डा सकते हैं अगर वो भी ना हो तो आप टमाटर को पीस के भी इसकी प्योरी भी इस्तमाल कर सकते हैं अब हम मसालो को अच्छे से आलू के साथ भूनेंगे ताकि मसालो का कच्छापन निकल जाए मसाले अगर अच्छे से भूनेंगे नहीं तो टेश्ट नहीं आएगा तो मसालो को भी अच्छे से भूनना है इस बात का आपको खास खया लगना है तो यहां पे देखिए मैंने आलू और मसाले को अच्छे से भोल लिया है वापस से 10-15 सेकंड और कितना प्यारा कलर आ गया है आप इसके बंदर अंदर हम डालेंगे नास्ते की जान प्रस सरा धनिया जिसको मैंने हास से तरह से तोड़ कर डाला है आप चाहें तो इसको छॉप भी कर सकते लेकिन बहुत ज कि लिए यह अच्छा से दहना है वह काला हो जाएका और कलर अच्छा नहीं चाहें और ऐन दोनों प्रोसस को आप जरूर भॉछने बाद दालाना है और अलूल बीले मद कर देंगे और इसको ठंडा करने के बाद इस्तमाल करेंगे का अग्राइब कपड़े से चार बार देंगे अगर आक्रनी की दाल तो आप पुरत की दाल का भी सितमाल कर सकते हैं धुली वाली लेना शिलके वाली लेना और इसी के साद हम इसमें दो चमज मोंपणी डाल देंगे दोनों का कॉंबनेशन बहुत ही जाड़ा टेस्टी लगता है अब हम इसको कंटीनी चलाते हुए एक से दो मिलर तक घूनेंगे अच्छे से ताकि इसका जो टेस्ट है बिल्कुर अच्छे से निकला है तो यह यहां पे दाल को आपको भिगोने का कोई भी जंजट नहीं है गैस का फ्लेम लो रखना जो बर्तन लेना थोड़ा सा भाल लेना साकी जलेना तो यहां पे दाल अच्छे से भून गई है और मुमफली भून गई अब इसमें पांच का लिया लस्टन की डालेंगे और इसी के जगा पे पुदीना या धन्यका भी स्टमाल कर सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे दो ग्रीन चिली जिसको हम इस तरह से तोड़ कर डालेंगे अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइची नहीं खाते तो आप सिर्फ एक डालना और ग्रीन चिली को भी हम अच्छे से पंदा से लकें होने के बाद आप इसमें डालेंगे दो मीडिम साइज के टमाटर जो लाल होने चीए ना बीज निकालेलें ना ही जूस निकालें और तमाटर को मुश्य अदर आईच कर देंगे और इसाद को अदें थोड़िवें भूना था उसी ये ताला न हो जाए अब हम सारी सी जो को अच्छे से मिश करनेंगे और तमाटर को हलका सो स्वास होने का वेड करेंगे यहां पर एक मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे हाफ फीस्थून तक चाट मसाला जिससे चट पटा बनेगा यहां पर चाट इसको चीनी भी मोलते हैं सक्कर भी मोलते हैं अगर इसका कोई इसको डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और लोग भी बहुत प्यारा आएगा तो इसको डागते हम 10-15 से अच्छे से बुनेंगे ताकि चीनी हमारी मेर्ट हो जाए तो यहां पर देखिए सारी चीजे बिल्कु अच्छे से भुनगे टमाटर भी हमारे निकाल के ठंडा करेंगे अब सबसे छोटा लों मिकस्या जालेंगे यादर्ल इसको टास्पर करेंगे हम पाथ ні करेंगे पानि सब्सक्राइब टैकर देखर लेंगे बहुत ही अच्छा कलर आएगा आपके इस तरह से टास्फर करके आपको दिखा रहे हैं इसकी ठीकने समने इस तरह से रखनी है आप चाहें तो इस रटनी को ऐसे वे इंजॉय कर सकते हैं लेकिन मैं इसके उपर तड़का लगाँगी तो चलिए फटा पर तड़का लगाते है जैसे गरम हो जाएगा हम इसमें आफ टीश्पून तक ऑईल डालेंगे आप चाहें तो घीव बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तड़के के लिए तो यहां पर जैसे हमारा तेल गरम हो जाएगा हम इसमें एक पिंच हिंग डालेंगे जिससे बहुत ही अच्छी चटनी के बाद हम इसमें 5-6 कड़ी पत्ता डाल देंगे लाश्ट में क्योंकि यह बहुत जल्दी काले हो जाते हैं तो तरका लग गया और इसको लगा देते हैं तो यह देखिए इस तरह से गरमा गरम तरका इसको पर आइड कर देंगे और तरका लगाने के बाद जो लाइडने रख देते हैं और नास्ते की तरह बढ़ते हैं तो यहां पर देखिए यह बिल्कुर ठंडा हो चुका है जब ठंडा नहों आपको नहीं स्तमाल करना अब इसे एक बड़े साइज के बरतर में हम टास्पर करेंगे तो इस तरह से टास्पर कर लिए अब इसके अं अब इसको डालके हम बिना पानी डाले इसको अच्छे से आटे के फॉर्म में आने तक मसल मसल कर गूंदेंगे तो पानी का इस्तमाल बिल्कुर भी नहीं होगा अगर आपको लगे ज़रा गीला है तो आप थोड़ा सा आटा और डाले ना तो यह देखिए इस तरह से अच् आपके सारे फ्लेवर बिल्कुर अच्छा से मिल जाए तब तक हम पुटे हाथों को बास कर लेंगे फिर इसके बास हम दूसरा काम करेंगे इसको साइड ने रख देंगे दियर देखिए एक बड़े साइच का बड़तर ले लिए अब इसमें हम डालेंगे आदा ग्लास पा आपके पास चार्ट मसारा नहों तो आप इसकी जगहा पे निवू का रज़्दी इस्तमाल कर सकते या फिर ड्राय आमचुर पॉडर यानि खटाई भी डाल सकते अब इसमें हम दो से तीन बूर डालेंगे बस इतना काफी ज़्यादा लहीं डालना है और इसमें चोथाई चमबर डालेंगे सुगर चीनी जिसके शक्कर भी बोलते हैं अगर इसका कोई नया ना हो तो कमेंट बाक्स में जरूर बताना डियर अब सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चमबर कॉन फ्लॉर अगर आपके पास क चकला भी ले सकते अब यहां पर मैं लूंगे चार स्लाइस ब्रेट के जो मैं बाइट वाली इस्तमाल कर रही हूं आप चाहे तो ब्राउन वाली भी ले सकते यहां पर मैंने बड़ा वाला साइड लिया है अगर आप चाहे तो छोटा वाला भी ले सकते तो अगर आपके छ और यहां पे छान आप चछे Lis कर देंदर और इसमसे तीन पर मसलेंगे ताकि यह बिल्कुल हलके से चिकना हो जाए बस जाना नहीं क्योंकि हमने से फून ले का टाइंग दिया था अब चलिए इसको बनाना सुरू करते हैं थोड़ा सा ओईल लगा लेंगे ताकि यह चुपके ना क्योंकि इसके अंदर आलू है और अब हम इसके इस तरह से गोल-गोल पहले दिंबू के आकार के पेड़े बनाएंगे यह देखिये नीमू से हलका सा बढ़ा रिखना है बहुत जड़ा बढ़ा नहीं रखना यह देखिए इस तरीके से तो चलिए बाकी बना लेते हैं फिर आफ सरी में बना लिया है आप इसे बना कर फ्रेज में भी लगा सकते हैं ज तो थोड़ा सा ऐल लगा लेंगे और अब अपनी गोली को हम इस तरह से हलका सा फ्लैट करते वे इसके उपर रखेंगे और इस तरह से हम चारो तरफ से प्रेस करेंगे ताकि सुन्दर सी डिजाइन पढ़ जाए तो बहुत ही अच्छी सी डिजाइन पढ़ेगी हलका हलका सा देना चारो तरफ से और अब हम इसको निकाल लेंगे यह देखिए कितनी सुन्दर डिजाइन हमारी पढ़ गई है इसी तरीके से हम सारी रेडी तो फ्रैन देखिए इस तरह से मैंने सारे बना लिया कितनी प्यारी डिजाइन पढ़ गई है आप चलिए इसको बनाने अब इसके अंदर हम इस तरह से डालेंगे और इसको आगे पीछे से इस तरह से करके पूरा डीब कर लेंगे और अब हम इस तरह से इसको इसके उपर रखेंगे और इसके उपर हम इस तरह से डालेंगे हलका हलका सा तो चलिए बाकी भी हम कर लेते हैं ये रेखिए बहुत ज़रा रही लगाना है और बहुत ही आसान रेस्पी है आप इसे बना कर श्टोर भी कर सकते हैं तो इस तरह से आप डालके दोनों तरफ से अच्छे से इसको कवर कर लेना घोल से और फिर इसके बाद आप इसको इसको हलका हलका सा प्रस कर देना और इस तरह से घुमा भी देना ताकि चारों तरफ लग जाए इस तरह से मैंने सारे कर लिए आप चाहे तो इससे फ्रीज में भी लगा सकते हवावन डिबे में भरके और जब आपका मन हो आप निकाल के बना सकते तो मैं इसे फटाफ़ट देंगे तो यहां पर देखिए मैंने पांचो डाल दिये हैं अब मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है दो मिनट के बाद हम इसे टच करेंगे यानि पलटेंगे दो मिनट से पहले आपको इसे टच नहीं करना है तो फ्राइन दो मिनट ह दिया है सारे अब इसे हम दूसे साइट से फीडो मिनट पकाने के बाद निकाल लेंगे तो फटा-फटा निकालने के बाद आप से मिलते हैं थोड़ वे इसका फाईले जर कितना ज़दा कुफसरी बने हैं और ये बिलकुल नंबे समय तक ऐसे ही रहेंगे अगर आप मेई टीप एंट्री को फॉलो करके बनाएंगे और अंदर से बिलकुल सॉफ्ट है हाड नहीं है बच्चे से लेके बड़े तक इसे खा सकते हैं और इस वाली चटनी के साथ जब आप इसे enjoy करेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा कैसी लगी आपको ये चटनी की रेस्टी कमेंट बाक्स जरू बताना चटनी की रेस्टी अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना सेयर कर देना अगर आप हमाई चैनल पर नए है तो हमाई चैनल को जरू सब्सक्राइब करना अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ enjoy कीजिए चलिए मुझसे वेट नहीं हो रहा है मैं जारी इसे enjoy करने आप भी बनाइए खाये love you all by and take care मिलते हैं बहुत जल्दी नहीं रहते के साथ